नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। बाजार में आज भारी गिरावट हुई है और बीते समय में लास्ट टाइम मार्केट कब इस हिसाब से टूटा है पता नहीं, लेकिन आज जो कुछ हुआ है ना इसमें बहुत कुछ हो गया है, क्योंकि एक बैंक HDFC bank जिसने सब खराब कर दिया एंड अभी भी कुछ हालात अच्छे दिख नहीं रहे हैं। अगर अमेरिकन मार्केट्स ओपन करोगे आप तो एडीआर देख के तो आप भी, भी डर लग रहा है, क्योंकि 6% नीचे दिख रहा है HDFC bank का एडीआर और गिफ्ट निफ्टी यहां से भी 150 पॉइंट्स नीचे ट्रेड कर रहा है। अमेरिका के बाजार कैसे ट्रेड कर रहे हैं, ग्लोबल मार्केट्स कैसे ट्रेड कर रहे हैं और FII Dii का डेटा आज दिमाग हिला देगा, इतना बड़ा आया है। तो एक एक करके सारी चीजों को कवर करता हूं। इस बीच में कुछ अच्छी खबर भी है रिजल्ट से। रिजल्ट सीजन चल रहा है, कुछ बढ़िया नंबर आए हैं बड़े दमदार, वो भी आप सभी के साथ शेयर करूंगा। एंड फाइनली एक चीज और आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूं, वो ये है, इस बाजार में लोगों का सवाल बन गया है कि भाई क्या निकल जाएं या बने रहें, तो इसका जवाब भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो शुरुआत करना चाहता हूं गिफ्ट निफ्टी से। 150 पॉइंट नीचे दिख रहा है इक्कीस चार सौ पचास के करीब। आगे बढ़े तो HDFC bank का एडीआर 6% नीचे दिख रहा है, लेकिन क्या कल भी 6% टूटेगा? Let's see, लगता तो नहीं है टूटना चाहिए इतना, बट देखते हैं क्या होता है। अमेरिकन मार्केट्स की तरफ चलते हैं अब डायरेक्टली, एंड उसके बाद मैं आप सभी का इस सवाल का जवाब भी दूंगा कि इस समय बाजार में क्या करना है। अमेरिकन बाजार की तरफ जाऊं तो उनका यूएस रिटेल का आज डेटा आया, रिटेल सेल्स का डेटा, तो वो सेल्स डेटा तो ठीक है, कुछ खराब नहीं था, लेकिन उसके बावजूद भी जिधर देखो उधर ही लाल निशान है। डाउ जोन्स फ्लैट है, बिल्कुल फ्लैट, केवल 19 पॉइंट नीचे है। नैस्डैक इंडेक्स 125 पॉइंट नीचे है because of some banking and ADRs. अभी नैस्डैक 125 पॉइंट नीचे है, S&P 500 में आधे परसेंट की गिरावट और रसल 2000 एक परसेंट नीचे है। तो अमेरिका का मिक्स नहीं है, लाल निशान में है बट ज्यादा लाल नहीं है। अगर आप अमेरिका का विक्स देखोगे, वॉलेटिलिटी इंडेक्स 6% ऊपर है, 6%, तो फियर फैक्टर डेवलप हो रहा है। बात करूं अगर मैं आप सभी के लिए यूरोपियन मार्केट्स की, तो फिटसी, डैक्स, कैक तीनों एक एक परसेंट ऑलमोस्ट नीचे है। इनफैक्ट फिटसी डेढ़ परसेंट नीचे है। एशिया पैसिफिक निकाई लाल, शंघाई तो 2% टूट गया और हैंगसेंग पौने चार परसेंट क्रैश। पूरी तरीके से चौतरफा लाल निशान देखने को मिल रहा है आप सभी को। अब इस बाजार में क्या करें? इस बाजार में अपने आप को मेंटेन करो। मैंने पहली जनवरी को ही आपसे पता है क्या कहा था, ये 2024 पैसा बनाने के लिए नहीं, पैसे को मैनेज करने के लिए होगी, ट्रस्ट मी। और ये वॉलेटिलिटी आपके लिए रहेगी। ये अगर गिरावट से आपको डर लग रहा है तो मैं आपको बता रहा हूं, आप जल्दी ही फिर से फ्रेश लाइफ आई देख लो, शायद जिस हिसाब से बाजार में मूड माहौल है।
लेकिन आपको पैसा बनाना मुश्किल पड़ेगा, इतना मैं कह सकता हूं इस साल। तो आपको क्या करना है, फुल्ली इन्वेस्टेड नहीं रहना है, हाफ इन्वेस्टेड रहिए, आधा पैसा अपने हाथ में रखिए और गिरावट में थोड़ा थोड़ा लगाइए। ऐसा नहीं कि गिरावट हो एक साथ लगा दो, नहीं, थोड़ा थोड़ा लगाओ, ठीक है। कम से कम 4000 पॉइंट तक की निफ्टी को कैरी कर पाओ गिरावट में, इतने हिसाब से लगाना, ठीक है। हालांकि गिरेगा नहीं इतना कुछ, लेकिन फिर भी आप ऐसे अपने आप को सेट रखना। दूसरा तरीका होता है म्यूचुअल फंड का। आप चाहो तो म्यूचुअल फंड्स के थ्रू भी पैसा लगा सकते हो। अपनी एसआईपी कंटिन्यू रखो और जिस दिन निफ्टी डाउन दिखे उस दिन 200-400 रुपए लमसम के रूप में लगा दो। जैसे आज नीचे था 200 रुपए लमसम लगा दिए, कल फिर टूट जाए 200 रुपए फिर लगा देना। आपका छोटा सा अमाउंट जा रहा है, कुछ नहीं बिगड़ेगा आपका, और वो सेव भी हो रहा है, मार्केट में लोअर लेवल पे भी लग रहा है। ये सबसे बेस्ट पार्ट है। और आपने अभी तक एसआईपी स्टार्ट नहीं करी है, करना चाहते हो या दिक्कतें आती हैं लमसम कैसे लगा सकते हैं एसआईपी को समझने में, तो डिस्क्रिप्शन में मैंने जेड फंड का लिंक दिया हुआ है, उस पर जाके आप अपनी केवाईसी कंप्लीट कर लीजिए। टीम ऑटोमेटिकली आपके साथ कॉन्टैक्ट करेगी एंड उससे आप अपने सारे सवाल पूछ सकते हैं एसआईपी से रिलेटेड। यहां हो गई बात कि किस तरीके से अपनी पोर्टफोलियो को मैनेज कर सकते हो आप और किस तरीके से आप मार्केट को प्ले कर सकते हो। ये तरीका आपको सेफ्टी भी देगा, साथ ही साथ आपको रिटर्न्स भी देगा। अब बढ़ते हैं अगले टॉपिक, FII का डेटा आज बहुत ही हैवी आता हुआ दिखा है। तो अब मैं FII का डेटा बताना चाहूंगा। FII के डेटा में आज मैंने जब इंटरेस्टिंगली पढ़ा तो मैं हिल गया, मतलब इतना बड़ा नंबर कहां से आ गया समझ में नहीं आया, जिसमें पहले हाफ में ही गिरावट बड़ी हो गई थी, लेकिन उसके बावजूद भी FII दस हजार पांच सौ अठहत्तर करोड़ की सेलिंग करके गए हैं। साढ़े दस हजार करोड़ की कैश मार्केट में सेलिंग है उनकी तरफ से, और DII चार हजार करोड़ की बाइंग करके गए हैं। लेकिन उसके बावजूद फर्स्ट हाफ में मार्केट कैसे टूट रहा है? फर्स्ट हाफ तो DII का होता है, जब वो ले रहे थे तो कोई रिकवरी क्यों नहीं आई? मे भी हो सकता है जो वो शुरुआत में 9:15 पे 380 पॉइंट नीचे था, उसके बाद रिकवर होकर 200 पॉइंट नीचे रह गया था एक समय पे निफ्टी शुरुआत में ही एक घंटे के अंदर। तो वो जो 180 पॉइंट रिकवर हुआ है ना, वो DIIs की बाइंग से हुआ है। उसके बाद पूरे दिन FIIs ने बेचा है, आज पूरे दिन 10,500 करोड़ की बिकवाली हुई है। तो ये बड़ा डेटा है, नेगेटिव डेटा है, तो ये आपको रडार पे रखना है। अब आता हूं मैं दूसरे डेटा पे, क्या कल भी बाजार गिरेगा? देखिए उम्मीद पूरी लग रही है क्योंकि ग्लोबल मार्केट नेगेटिव दिख रहे हैं और एडीआर भी कुछ पॉजिटिव दिख नहीं रहा है। तो ये सारी नेगेटिव चीजें थी और आपको कैसे मेंटेन करनी है अपनी पोर्टफोलियो ये भी मैंने शेयर कर दिया है। अब आ जाता हूं मैं कुछ पॉजिटिव चीजों पे। एक स्टॉक है OFSS, Oracle Finance Services। आपके लिए इस स्टॉक को मैंने काफी बार डिस्कस किया हुआ है। तीन हजार रुपए पे ये मैंने कहा था blue chip sorry MNC company है, इसको आप निवेश करो इसमें और ये 50% तक रिटर्न देगा। ये स्टॉक 50% नहीं डबल हो गया, 5000 का शेयर हो चुका है, छह सौ रुपए डिविडेंड दे चुका है और अभी इस स्टॉक के जो नंबर आए हैं बड़े तोड़फोड़ आए हैं। प्रॉफिट कंपनी का चार सौ सैंतीस करोड़ से बढ़कर 741 करोड़ का हो गया है। मार्जिन 50 परसेंट के हो गए हैं। तो ये स्टॉक कल रडार पे रहेगा मेरे, किस हिसाब से भागता है मैं देखना चाहता हूं, और कहीं टूट ही ना जाए क्योंकि ऑलरेडी बहुत भागा हुआ है, तो दोनों ही चीजें, बट नंबर सुपर है। आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल ने भी अपने नंबर्स पेश कर दिए और नंबर्स अच्छे ही दिख रहे हैं। स्पेशलिटी रेस्टोरेंट के नंबर्स आते हुए दिखे हैं, यहाँ पे थोड़ी सी कमजोरी, आ, लेकिन प्रॉफिट तो बहुत अच्छा बढ़ा है, मार्जिन में हल्की सी गिरावट आई है, बाकी तो सब ठीक है। आलोक इंडस्ट्री खराब number, APS mind flat to negative भी कह सकते हैं, फ्लैट भी कह सकते हैं, साइडवेज भी कह सकते हैं। एलटीआई माइंडट्री ठीक ठाक कहूंगा मैं, आईआईएफएल के फाइनेंस के नंबर सही है, अच्छे हैं, कोई दिक्कत नहीं दिखी मेरे को, यहाँ पे भी नॉर्मल दिखे। तो ये कुछ स्टॉक्स थे जो रिजल्ट्स के दम पे कल ट्रेड करेंगे। अब कल कहां कहां रिजल्ट्स आने वाले हैं वो भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो उसको भी मैं एक बार आप सभी के लिए शॉर्ट में डिस्कवर शेयर करने की कोशिश करूंगा। एटीन्थ जनवरी इंडसइंड बैंक बड़े नामों में, Polycab India, Jindal stainless, Tata communication, Poonawalla Fincorp, Metro Brands, 361 wealth, India Mart, Intermesh, यानी कि ये आप इंडिया मार्ट इंटरमेश ही है और कुछ है ही नहीं, Finolex Industries, Ramkrishna Forging, Sterling and Wilson, Mastek, Home First Finance, Shoppers Stop, South Indian Bank, Eclair Solution, K Solves India Limited, Dhampur Bio Organics, Rajnish Wellness and बाकी कोई बड़ा नाम दिख नहीं रहा है मेरे को। तो ये कुछ स्टॉक हैं जो आपको कल रडार पे रखने हैं रिजल्ट्स के दम पर। तो होप आपको ये सारी जानकारी पसंद आई होगी, वीडियो समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.